Hello everyone, Word Power series के फोर्टीन्थ वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हमारे पास पहला वर्ड है एबडक्टेड। एबडक्ट का मतलब क्या होता है? एबडक्ट मतलब होता है बिल्कुल वही जो किडनैप का मतलब होता है, किसी को इलीगली उठा के लेके चले जाना, ठीक है, उसके बदले में रैंसम का डिमांड करना, पैसे का डिमांड करना, यही होता है एबडक्टेड। जैसे देखिए, किसी को पकड़कर गैर कानूनी रूप से ले जाना या अपहरण करना, to take hold of somebody and take him और हर अवे इलीगली, तो ये होता है एबडक्टेड। जैसे कि the girl was abducted in Georgia, उस गर्ल को उठा लिया गया या फिर उसका अपहरण कर लिया गया, कहाँ पे? जॉर्जिया में। इस तरह के न्यूज़ेज आते हैं। तो एबडक्टेड का मतलब क्या होता है? किडनैपिंग कर लेना किसी का। जैसे कि she was abducted and her body wasn't found for six weeks, उसका अपहरण कर लिया गया और छः सप्ताह तक उसके, उसका कोई भी, अ, सबूत नहीं मिला, शरीर नहीं मिला उसका। और the eight year old son of a popular rapper named Buzz Cousin was abducted for a million dollar ransom. इतने रुपए के लिए एक मिलियन डॉलर रैंसम मांगा गया और उसके बदले में इसको उठा लिया गया, उसके लिए किडनैपिंग कर लिया गया और उसके बदले में कितने डिमांड की गई है? इतनी डिमांड की गई है। तो एबडक्टेड वर्ड अब जब भी आपके पास आए उससे सीधे मतलब क्या निकालना है आपको कि किडनैपिंग कर ली गई, उठा लिया गया इलीगली किसी को। तो ये था पहला वर्ड आपके लिए एबडक्टेड, एबडक्ट। नेक्स्ट वर्ड है रिकन्सिलिएशन। रिकन्सिलिएशन का मतलब होता है सामंजस्य स्थापित करना, मेल मिलाप करना, फिर से समन्वय स्थापित करना, अग्रीमेंट, कॉन्ग्रुएटी, कॉन्सोनेंस या कॉन्कॉर्डेंस, सबका एक ही मतलब है कि सामंजस्य स्थापित करना। किसी दो चीज़ में अगर विभेद है तो उन दोनों चीज़ों में फिर से क्या करना, कोऑर्डिनेशन स्थापित करना, दैट इज रिकन्सिलिएशन। सेंटेंस में समझिए, the negotiators are hoping to bring about a reconciliation between the two sides. जो नेगोशिएटर्स हैं, नेगोशिएट करने वाले मतलब जो डील करने वाले होते हैं, जो बातचीत करके किसी नतीजे पर पहुंचते हैं, वो क्या उम्मीद लगा रहे हैं, they are hoping what to bring about a reconciliation, एक सामंजस्य, एक कोऑर्डिनेशन स्थापित किया जाए दोनों साइड्स के बीच में, ये नेगोशिएटर्स का प्रयास है। तो रिकन्सिलिएशन इज समन्वय स्थापित करना, कोऑर्डिनेशन स्थापित करना। और एक सेंटेंस में देखते हैं, if the reconciliation between the two Indian tribes take place there will finally be peace in the area. दोनों ट्राइब्स के बीच क्या है, बहुत ज़्यादा कलेश है, कलह है बहुत ज़्यादा। अगर दोनों के बीच वापस से कोऑर्डिनेशन स्थापित हो जाता है तो वो एरिया जहाँ पे ये दोनों ट्राइब्स रहते हैं वहाँ पे शांति स्थापित की जा सकती है। रिकन्सिलिएशन इज अगेन व्हाट, सामंजस्य स्थापित करना। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास द रिकन्सिलिएशन। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारे पास इससे, the reconciliation between the two kings will never occur because both men are too stubborn. इन दोनों किंग्स के बीच कभी भी कोई सामंजस्य स्थापित नहीं हो सकता। क्यों, क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि दोनों ही आदमी कैसे हैं, बहुत ज़्यादा जिद्दी हैं। स्टबर्न मतलब होता है बहुत ज़्यादा जिद्दी होना, as stubborn as a mole, ये आप सुने होंगे। तो स्टबर्न होता है बहुत ज़्यादा जिद्दी होना। तो दो लोग अगर अपने ही व्यू पे अड़े हुए हैं तो उनके बीच सामंजस्य या रिकन्सिलिएशन स्थापित करना इट्स क्वाइट टफ।
नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास क्या, pave the way. Pave the way मतलब क्या होता है, हिंदी में हम लोग बोलते हैं मार्ग प्रशस्त करना। जैसे कि इंग्लिश में समझिए, pave the way for someone और something to create a situation in which it is easier for someone to do something और समथिंग टू हैपन। इस तरह से मार्ग प्रशस्त करना कि आगे चल के वो काम करना क्या हो जाए, सहज हो जाए, ठीक है, और आसान हो जाए, कोई चीज़ होना आसान हो जाए। तो ये होता है paved the way. Paved the way का मतलब होता है मार्ग प्रशस्त करना। सेंटेंस में देखिए किस तरह से यूज होता है इस फ्रेज का। Pioneers like her paved the way for women to have careers in sciences. Pioneers क्या होते हैं, जो किसी भी फील्ड में अग्रणी होते हैं उनको हम लोग पायनियर्स कहते हैं। जैसे मैडम क्यूरी साइंस के फील्ड में बहुत ज़्यादा आगे थी, तो उनको आप ले सकते हैं इस एग्जाम्पल में कि प-, pioneers like Madame Curie paved the way for women to have careers in the sciences. Science में अपना करियर बना सके महिलाएँ, इसके लिए मार्ग प्रशस्त करने का काम उसके जैसी महिलाओं ने किया है, ठीक है। तो ये पेव्ड द वे का मतलब होता है मार्ग प्रशस्त करना। They are trying to blast away the hill to pave the way for the new highway. ये बिल्कुल इसका लिटरल मतलब है। पेव्ड द वे मतलब होता है क्या, मार्ग प्रशस्त करना। फिगरेटिव सेंस में आपने समझा। अब लिटरल मीनिंग क्या आ गया इसका, कि वो लोग चाह रहे हैं कि इसको, इस हिल को जो है ब्लास्ट करके रास्ते से हटा दिया जाए और वहाँ पे एक अच्छा सा रास्ता बना दिया जाए जिससे कि वो हाईवे से कनेक्ट कर लिया जाए या फिर हाईवे में तब्दील कर दिया जाए उसको। तो पेव्ड द वे मतलब हो गया डायरेक्ट क्या, मार्ग प्रशस्त करना, रास्ता निकालना, उपाय निकालना। जैसे एक और और एक सेंटेंस है, we are looking forward to working with E D H A and this will hopefully pave the way for similar schemes in area. E D H A के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं, काम करने के बारे में सोच रहे हैं, और ऐसा होने से क्या होगा, ई डी एच ए की जो स्कीम्स है, सेम स्कीम्स बाकी सारे एरियाज में जहाँ जहाँ हम काम करेंगे वहाँ वहाँ लागू हो जाएगी। पेव द वे, ये जो, ये जो वर्किंग है इसके साथ करने का, ये क्या करेगा, मार्ग प्रशस्त करेगा कि वैसे ही स्कीम्स बाकी एरिया में भी लागू हो जाए। नेक्स्ट जो वर्ड है हमारे पास वो है इनडेलिबल। इनडेलिबल का मतलब होता है, आप इस तरह से समझिए कि मैंने परमानेंट मार्कर से यहाँ पे कुछ लिख दिया, परमानेंट मार्कर से अगर मैं लिखा हूँ तो ये इनडेलिबल हो गया, मतलब आप इसको मिटा नहीं सकते हो। तो वैसा कोई भी चीज़, इसका दोनों ही तरह से मतलब निकल के आता है, सेंटेंस में समझेंगे हम लोग, फिगरेटिव और लिटरल। तो ऐसा कोई भी चीज़ जिसको आप मिटा नहीं सके, कुछ यादें होती है जो दिमाग में बैठ जाती है, वो इनडेलिबल यादें हो जाती है, आप उसको मिटा नहीं सकते हैं। कोई राइटिंग होता है कहीं पे लिख दिया गया, वो उसको आप मिटा नहीं सकते, तो वो फिजिकल सेंस में क्या हो गया, बिल्कुल लिटरल मीनिंग क्या हो गया उसका, आप उसको मिटा नहीं सकते, इनडेलिबल हो गया वो। That can not be moved और वॉश्ड आउट। जैसे कि देखो, जो हटाया या धोया ना जा सके, अमिट अस्थाई, अस्थाई सॉरी। जैसे कि है, the time I spent with James has left an indelible imprint on my mind. मैंने जो जेम्स के साथ टाइम स्पेंड किया वो मेरे दिमाग में क्या हो गया, एक इनडेलिबल इम्प्रिंट छोड़ के चले गया, एक ऐसा याद छोड़ के चले गया जो मैं कभी नहीं भूल सकता। तो इनडेलिबल मतलब क्या हो गया, जिसे कभी भुलाया या मिटाया नहीं जा सकता। After the kindness, after the kindness he has shown to our family during this difficult time, he will always have an indelible place in our hearts. तो क्या हो गया, जिस तरह का उन्होंने इस सिचुएशन में हमारे परिवार पे जिस तरह का मेहरबानी की है, जिस तरह का दया दिखाया है, ज़िंदगी भर हम उसको नहीं भूल सकते। ऐसी बातें जब आप कहते हो तो क्या हो जाएगा, इनडेलिबल प्लेस, एक ऐसा स्थान बना लिया है उसके दिमाग में, उसके दिल में कि वो कभी नहीं हट सकता। तो इनडेलिबल मतलब होता है जिसको मिटाया या हटाया ना जा सके। नेक्स्ट वर्ड है इपॉक। इपॉक क्या होता है, एक ऐसा ऐतिहासिक घटना, एक ऐसा ऐतिहासिक समय काल जो कि ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, उसको आप इपॉक कह देते हो। A period of time in history that is important because of special events, characteristics, etc. उसको आप इपॉक कह देते हो। जैसे क्या है, Many people consider the development of the first antibiotic to be the epoch of man's therapeutic advances. जो पहला एंटीबायोटिक जब मानव बनाया था तो वो ये जो फील्ड है मेडिकल वाला फील्ड में, ये एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक घटना थी कि हमने एंटीबायोटिक डिज़ाइन कर ली है, जिसके कारण हम बीमारियों से, बाहरी आक्रमण से बहुत अच्छे से लड़ सकते हैं। हमारा शरीर इस तरह से हो जाएगा कि हम, हमने पहला एंटीबायोटिक बना लिया है, हमारा शरीर अब बाहरी आक्रमण से भी लड़ लेगा। जैसे कि नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, when the pharaoh, pharaoh होते इजिप्ट के जो किंग्स होते थे पहले, उनको फैरो कहा जाता था। तो when the pharaoh first Pharaoh's first son took the throne, his succession marked an epoch in Egyptian history. तो जब फैरो का बेटा जब राजा बना तो ये वहाँ के इजिप्टियन हिस्ट्री में एक ऐसा या ऐसा टाइम था जो कि बहुत ही ज़्यादा ऐतिहासिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। अगला सेंटेंस है हमारे पास इसी से रिलेटेड, जैसे कि देखिए, the development of nuclear weapons indicated an epoch in warfare. Warfare में जैसे ही न्यूक्लियर वेपन्स आ गए, जैसे कि सेकंड वर्ल्ड वॉर आप याद करेंगे, उसमें जैसे ही न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल किया गया, पूरी तरह से ही वॉर का जो डायमेंशन होता है पूरी तरह से बदल दिया गया। तो ये एक ऐतिहासिक घटना थी, बहुत इतिहास के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण। तो ऐसा कोई भी ऐतिहासिक घटना जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, उसके लिए आप इपॉक वर्ड का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास आता है वो है यूबिक्विटस। यूबिक्विटस का मतलब क्या होता है? यूबिक्विटस को आप कह सकते हो ओमनी प्रेजेंट। मतलब यूबिक्विटस वैसा कोई भी चीज़ है जो हर जगह हर समय मौजूद रहे। तो ओमनी प्रेजेंट कैसे, जैसे गॉड, गॉड के बारे में बहुत सारी फिलोसफी ये कहती है कि गॉड हर जगह विद्यमान है, ठीक है। तो यूबिक्विटस वर्ड उसके लिए हो जाएगा। Seeming to be everywhere और in several places at the same time, very common. जैसे हवा है, पृथ्वी में हर जगह मौजूद है हवा, तो यूबिक्विटस हो जाएगा। कुछ रिसोर्सेज होते हैं, जैसे कोयला लगभग सारे देश में पाया जाता है, तो यूबिक्विटस रिसोर्सेज है। तो इस टाइप से यूबिक्विटस वर्ड का यूज किया जाता है। एक ही समय में सर्वत्र या अनेक स्थानों पर विद्यमान लगने वाला या रहने वाला, यत्र तत्र सर्वत्र दृश्यमान, that is ubiquitous. जैसे कि एक सेंटेंस देखिए, When I was a kid, I thought my parents were ubiquitous because it seemed as if they knew everything I did. जब मैं छोटा था तो मुझे लगता था मेरे पेरेंट्स यूबिक्विटस है, हर जगह हैं, क्योंकि मैं जो कुछ भी करता हूँ उनको पता रहता है पहले से कि तुम ही ने किया होगा। तो ये एक टाइप का सेंटेंस है जिससे आप पता लगा सकते हैं यूबिक्विटस का किस तरह यूज किया गया, हर जगह प्रेजेंट रहने वाला। अगला सेंटेंस है, because the police presence was ubiquitous at the parade everyone felt very safe. Police का प्रेजेंस कैसा था, यूबिक्विटस, हर जगह पुलिस तैनात है। यूबिक्विटस से मतलब हर जगह पुलिस तैनात है, आपको सुरक्षा की कोई चिंता नहीं करनी है, आप आराम से बैठ के जिस काम के लिए आए वो कर सकते हो। तो एवरीवन फेल्ट वेरी सेफ, बहुत सेफ महसूस करने लगे। क्यों? क्योंकि पुलिस का प्रेजेंस बहुत ज़्यादा क्या था, यूबिक्विटस था, हर जगह विद्यमान थे पुलिस। द फ्रेज, कौन सा phrase, going green. Going green आजकल हर जगह आपको सुनने को मिलता है। आप सिक्किम जाइएगा तो वहाँ पे आपको केवल यही पोस्टर देखने को मिलेगा, है भी बहुत ही ज़्यादा ग्रीन स्टेट वो। तो the phrase going green is one of the latest ubiquitous phrases being tossed around by corporations.
गोइंग ग्रीन ऐसा फ्रेज है जो आज के ज़माने में यूबिक्विटस हो गया, हर जगह प्रेजेंट है। आपको हर जगह ग्रीन करने की ज़रूरत है, हर जगह पेड़ पौधे लगाने की ज़रूरत है, कुछ ऐसे क्लाइमेटिक एक्शंस करने की ज़रूरत है। तो ये, ये जो फ्रेज है, ये फ्रेज कैसा है, यूबिक्विटस है, हर जगह आपको देखने को मिलेगा। गोइंग ग्रीन, गो ग्रीन, इस टाइप से मिलेगा। नेक्स्ट वर्ड जो आता है वो है ट्रांसेंड्स। ट्रांसेंड्स का मतलब होता है किसी का यूजुअल लिमिट को जो होता है ना पार कर जाना, that is transcends. जैसे कि किसी वस्तु की सामान्य सीमा का अतिक्रमण करना। जैसे देखिए क्या है, according to some religions you will transcend the limit of this world and enter another world when you die. कुछ रिलीजियंस का ऐसा मानना है कि, कि जब आप मरते हो तो मरने तक तो इस दुनिया के डायमेंशन में रहते हो, यहाँ के हिसाब से सारी चीज़ें होती है, मरने के बाद एक अलग डायमेंशन, ये जो दुनिया का जो लिमिट है उसको क्रॉस करके आप दूसरे दुनिया में चले जाते हो। तो ट्रांसेंड्स का मतलब पे ध्यान दीजिए क्या है, इस लिमिट को क्रॉस करके यहाँ के एक लिमिट बनाई गई उसको क्रॉस करके दूसरे जगह पे पहुँच जाना, that is transcends, आगे पहुँच जाना। ए गुड देखिए जैसे एक सेंटेंस है, a good education will allow you to transcend many socio economic barriers. अगर आप अच्छा शिक्षा प्राप्त करते हैं तो आप जो अभी जो सोशियो इकोनॉमिक बैरियर है उसको आप आराम से लांग के आगे जा सकते हैं। मतलब क्या है, आप सोसाइटी में भी एक अच्छा स्थान बना सकते हैं और इकोनॉमिकली भी बहुत ज़्यादा प्रॉस्पर हो सकते हैं अगर आपने एक अच्छी शिक्षा हासिल कर ली है। तो जो लिमिट बना दिया है ना सोसाइटी, उसको आप पार कर सकते हैं कैसे, एक गुड एजुकेशन के द्वारा। आप अपनी स्थिति से निकल सकते हैं। आपकी जो लिमिट अभी आपको नजर आ रही है वहाँ से आप ट्रांसेंड्स कर सकते हो अगर आपने अच्छा शिक्षा प्राप्त कर लिया है तो। The engineers were able to transcend the restriction of technology and create a robot that was indistinguishable from a human. जो इंजीनियर्स हैं वो ये क्या कोशिश कर रहे हैं कि वो इस लिमिट को, जो रोबोट का जैसे अपना एक लिमिट है, वो आदमी नहीं बन सकता, लेकिन इंजीनियर्स का ऐसा प्रयास है कि वो ट्रांसेंड करना चाहते हैं इस लिमिट को और एक ऐसा रोबोट बनाना चाहते हैं जिसमें कि ह्यूमन के सारी क्वालिटीज़ मौजूद हो। जैसे कि रोबोट मूवी में आपने देखा होगा चिट्टी एक ऐसा रोबोट था, उसमें सारी क्वालिटीज़ तो थी, वो इंसान से कहीं बढ़कर था और साथ ही साथ उसमें इमोशंस भी था। तो वो क्या हुआ था कि जिसने भी उसे डिज़ाइन किया था वो उस लिमिट को एकदम ट्रांसेंड कर गया था, पूरी तरह से पार करके एक ऐसा चीज़ डिज़ाइन कर दिया था जो कि इस दुनिया में पॉसिबल नहीं दिखता है। तो ये हो जाता है ट्रांसेंड्स, लिमिट्स के आगे निकल जाना, that is transcends. Next है एग्जासर्बेटेड। एग्जासर्बेटेड का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को बिगाड़ देना, बदतर कर देना, किसी चीज़ को एग्जैजरेट कर देना, that is exacerbate, specially a disease और ए प्रॉब्लम। किसी प्रॉब्लम को एग्जासर्बेट किया जा सकता है किसी बात से। जैसे कि देखिए कोरा नाम है किसी बंदे का, choose to exacerbate the argument by throwing a lamp at Mark's head. Argument चल रहा था, उसको बिगाड़ने के लिए, वो उसको और ज़्यादा इंटेंसिफाई करने के लिए, एग्जैजरेट करने के लिए उसने क्या किया, आर्गुमेंट के दौरान ही एक लैंप थ्रो कर दिया, उसके सर पे चोट लगा जिसके कारण, इसके कारण से। तो ये क्या किया, उस सिचुएशन को क्या कर दिया, इंटेंसिफाई कर दिया, एग्जैसरबेट कर दिया। तो ये होता है एग्जैसरबेट का मतलब। If you do not take your medicine your condition will exacerbate. अगर आप मेडिसिन टाइम पे नहीं लोगे तो आपका कंडीशन क्या हो जाएगा, बद से बदतर हो जाएगा, ठीक है, and you will feel worse, आपको बुरा फील होगा, आप बीमार पड़ जाओगे बहुत ज़्यादा। तो एग्जैसरबेट का मतलब हो जाता है अपने आप को और भी ज़्यादा बिगड़ने वाली स्थिति में पहुंचा देना।
जैसे if you do not tell the truth in court you will only exacerbate the charges against you. अगर कोर्ट में सच्ची बात नहीं कहोगे, सच्चाई नहीं बताओगे, तो तुम्हारे खिलाफ जो केस है वो और भी ज़्यादा बिगड़ जाएगा। हो सकता है तुम, तुमको बहुत भयानक सजा मिल जाए इसके एवज में। तो ये एग्जसरबेट का मतलब होता है किसी चीज़ को बिगाड़ देना, बदतर स्थिति में बना देना। अपहीवल्स का मतलब क्या होता है? अपहीवल्स का मतलब होता है खास करके एक बड़ा चेंज किस डायरेक्शन में, जो कि प्रॉब्लम कॉज करे। Upheavals, a sudden big change, specially one that causes a lot of trouble. एकाएक बड़ा परिवर्तन, विशेषतः मुसीबतें पैदा करने वाला, उथल पुथल महापरिवर्तन। जैसे कि देखो सेंटेंस में, the sudden closing of the inter state exit is going to be an upheaval for local residents. अभी जैसे लॉकडाउन के टाइम में क्या हुआ, इंटर स्टेट एग्जिट, आप बाहर नहीं जा सकते, इस स्टेट से उस स्टेट में ट्रेवल नहीं कर सकते। ये जो आया है ना, ये क्या is going to be an upheaval, ये एक ऐसा चेंज आया है जो कि लोकल रेसिडेंट्स को बहुत ज़्यादा परेशानी, अ, पैदा करने वाला है उन लोगों में। जैसे और एक सेंटेंस देखिए, when the rebels try to remove the dictator from power, जब रिबेल्स लोग क्या कोशिश की कि डिक्टेटर जो था वो पावर में था, सत्ता पे था, उसको हटाने का, बागी लोग क्या कोशिश की कि सत्ता पे जो डिक्टेटर बैठा हुआ है उसको हटा दें, तो उनके लिए उन्होंने जो प्रयास किए, their actions created an upheaval, उनके लिए उन्होंने जो प्रयास किए तो वो प्रयास किया हुआ अपहीवल क्रिएट कर दिया और पूरा कंट्री में क्या हो गया, कैओस, अराजकता की स्थिति आ गई पूरा कंट्री में। तो ये अपहीवल का मतलब होता है क्या, किसी चीज़ को बिगाड़ देना, खास करके बुरे मकसद के लिए। नेक्स्ट वर्ड है डेलिटोरियस। डेलिटोरियस इज उल्टा ऑफ बेनिफिशियल। वैसा कोई भी चीज़ आपके लिए डेलिटेरियस है, डेलिटेरियस है, डेलिटेरियस है जो कि आपके लिए हानिकारक है। डेलिटेरियस, डेलिटेरियस हो सकता है effect, harmful, damaging, causing harm और डैमेज। जैसे कि क्या है, divorce. Divorce is assumed to have deleterious effects on children. Divorce जो होता है उसका बच्चों पे बहुत ही ज़्यादा डेलिटोरियस हानिकारक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये एक सेंटेंस आप पता लगा सकते हैं, harmful effect, deleterious effect, same मतलब है इसका। <clears throat> The effects of morphine are much more deleterious than those of opium smoking. Morphine का जो इफेक्ट होता है वो कई गुना ज़्यादा हानिकारक होता है। डेलिटोरियस मतलब हानिकारक, किससे? अगर आप ओपियम स्मोक करते हो उससे कई ज़्यादा हानिकारक क्या होगा आपके लिए कि आप मॉर्फिन का सेवन कर रहे हो, ठीक है। Contrary to what many individuals believe, taking too many vitamins can be quite deleterious. बहुत ज़्यादा विटामिन का सेवन करना भी क्या हो जाएगा आपके लिए, डेलिटोरियस यानी हार्मफुल हो सकता है। तो डेलिटेरियस जो वर्ड आपके पास जब भी आएगा उसका मतलब आप लगाएंगे हार्मफुल, डेलिटेरियस हार्मफुल। ये थे आपके पास 10 वर्ड, फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। हमारे पास जो पहला वर्ड था एबडक्टेड, एबडक्टेड मतलब किडनैप कर लेना, किसी को इलीगली उठा लेना, that is abducted. Reconciliation, reconciliation जैसा वर्ड है वैसा ही मतलब है, इसका मतलब होता है सामंजस्य या कॉपरेशन स्थापित करना, वापस से चीज़ों को बेहतर बनाने की स्थिति करना। पेव्ड the way का मतलब होता है मार्ग प्रशस्त करना, ठीक है, किसी रास्ते में अच्छा काम करके आप बाकी लोगों के लिए मार्ग प्रशस्त कर सकते हो। इनडेलिबल, जिसको मिटाया ना जा सके, एक ऐसी मेमोरी, एक ऐसा लिखावट जिसको मिटाया ना जा सके, that is indelible. Next word हमारे पास आया था इपॉक। इपॉक मतलब होता है एक, एक ऐसी ऐतिहासिक घटना जो कि बहुत ही ज़्यादा मेमोरेबल हो, हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। जैसे कि पहली बार एंटीबायोटिक जब बना था तो हिस्ट्री के लिहाज से, मेडिकल साइंस के हिसाब से बहुत ही बड़ा कदम था। पहली बार न्यूक्लियर वेपन्स बना था तो वॉरफेयर के हिसाब से वो बहुत बड़ा ऐतिहासिक कदम था। यूबिक्यूटस क्या हो जाएगा? यूबिक्यूटस मतलब होता है वैसा कोई भी चीज़ जो हर जगह विद्यमान हो, सर्वत्र हो, ओमनी प्रेजेंट कह सकते हो। जैसे कि हमने बताया था भगवान ओमनी प्रेजेंट है, हवा ओमनी प्रेजेंट है, तो वैसा कोई भी चीज़ जो ओमनी प्रेजेंट है वो यूबिक्यूटस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड आपने देखा था ट्रांसेंड्स। ट्रांसेंड्स मतलब होता है किसी चीज़ का कोई लिमिट बना हुआ है, आप उसको क्रॉस करके आगे निकल रहे हो। जैसे साइंस निकलता है आजकल, जितना आदमी सोचता है उससे कई गुना आगे निकल जाता है साइंस, तो ये क्या हो जाता है, transcends the limit of human brain. Next है एग्जासर्बेट। एग्जासर्बेट का मतलब क्या होता है? एग्जासर्बेट मतलब होता है किसी चीज़ को बदतर बना देना, एग्जासरेट कर देना, बिगाड़ देना, ठीक है, तो वो होता है एग्जासर्बेट। <clears throat> नेक्स्ट वर्ड आपने पढ़ा था अपहीवल्स। अपहीवल्स मतलब होता है कोई एक ऐसा बड़ा परिवर्तन जो कि खास करके निगेटिव सेंस में यूज किया जाता है, अपहीवल्स। जैसे हमने सेंटेंस देखा था, जैसे कि ये सेंटेंस था हमारे पास, the sudden closing of inter state exit. अभी हाल फिलहाल में जिस तरह से सरकार ने बैन कर दिया है, आप इंटर स्टेट आ जा नहीं सकते हो, तो ये क्या हो जाएगा, लोकल रेजिडेंट्स पे एक तरह का ऐसा स्थिति पैदा करना, एक ऐसा चेंज लाया गया जो कि बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है उन पर, बुरा प्रभाव पड़ने वाला है। हालांकि ये ज़रूरी है इसलिए किया गया है, लेकिन इस तरह से आप मतलब लगा सकते हैं। डेलिटेरियस का मतलब क्या होता है? Deleterious is nothing but harmful. वैसा कोई भी चीज़ जो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है, डेलिटेरियस है, ठीक है। Thank you everyone for watching this video.